नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत प्यारा सा पैटर्न लेकर आई हूँ। बहुत खूबसूरत पैटर्न है। सिर्फ चार सिलाइयों में बनने वाला यह डिज़ाइन बनाने में बहुत आसान है और इसे हम आसानी से किसी भी प्रोजेक्ट पर बना सकते हैं, चाहे वो लेडीज़ स्वेटर हो, चाहे वो जेंट्स स्वेटर हो, cardigan हो या फिर baby suit हो। बनाने में बहुत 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 आसान है और बहुत खूबसूरत लगता है। तो चलिए इसे थोड़ा सा हम बैक साइड से भी देख लेते हैं कि ये बैक साइड से किस तरीके का दिखता है। तो बैक साइड से ये इस तरीके का दिखता है। और फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से हमेशा की तरह वही रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ वीडियो के नीचे आ रहे लाल कलर के बटन को दबा दें, घंटी को भी बजा दें। इससे होगा क्या कि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकेगी आपको सबसे पहले। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डाले हैं प्लस टू एज स्टिच। तो फोर के मल्टीपल में फंदे डाले हुए हैं और देखिए ये एज स्टिच हमने उतार लिया, आप चाहें तो बना सकते हैं। और चार फंदे, चार फंदे देखिए, एक दो तीन चार, चार फंदों के बाद हमने इस तरीके से यहाँ पर एक, एक बार लूप निकाला और पीछे से भी हमने इसे, ये देखिए इस तरीके से पीछे से भी हमने लूप ले लिया, पीछे से भी लूप ले लिया और एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे बनाए। और इन दोनों लूप को देखिए, ये दो लूप जो एक आगे से और एक पीछे से हमने लिया था, इनको इस नीडल की मदद से इन चार फंदों के ऊपर से इस तरीके से गिरा देंगे। ये देखिए चार फंदों के ऊपर से हमने गिरा दिया, ये देखिए इस तरीके से। फिर से वही प्रोसेस हमें करना है। चार फंदे, चार फंदों के बाद फंदों के बीच में हमें नीडल डालनी है और एक लूप ये निकाला और एक ये इस तरीके से पीछे से लूप ले लिया। एक दो तीन और एक ये चार, चारों फंदे हमने बना लिए। और अब इन दोनों लूप को हम, दोनों लूप को हम ऊपर से इस तरीके से हम इनके ऊपर से गिरा देंगे।
और देखिए, फिर से हमें वही करना है, एक बार और देखेंगे। ये चार फंदों के बीच से जगह जगह से हम यहाँ पर एक लूप ले रहे हैं। चार फंदों के बीच से लूप लिया हमने और ये एक लूप पीछे से लिया। एक, दो, तीन और एक ये चार। चार फंदे बना लिए और ये दोनों लूप हमने ऐसे इनके ऊपर से उठा के डाल दिए। तो यही हमें जितने भी फंदे का प्रोजेक्ट है हमारा फ़र्स्ट रो में रिपीट करते जाना है बार बार। सेकेंड रो देखेंगे, ये फ़र्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है, देखिए वह फंदे बंध चुके हैं। सेकेंड रो देखेंगे, एक, दो, तीन, चार, मतलब कि हमें पूरी रो उल्टा फंदे बुनते हुए कंप्लीट करनी है। पर्ल ऑल स्टिचेस, सभी फंदों को हम उल्टा बुनते हुए इस रो को कंप्लीट करेंगे। इस रो में हमें कुछ नहीं करना है। ये देखिए, तो हम इस रो को अपनी कंप्लीट कर लेते हैं। आसान, बहुत आसान पैटर्न है फ्रेंड्स। ये देखिए, थर्ड रो देखेंगे, एज स्टिच उतार लेंगे। एक, दो, दो फंदे हमने सिंपल बना लिए सीधे। अब यहाँ से हम अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। देखिए, चार फंदों के बाद से हमने एक लूप लिया, एक बैक लूप लिया और चार फंदे हम सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार। अब इन दोनों फंदों को हम यहाँ से लेकर इन चारों फंदों के ऊपर से गिराना है हमें। इस तरीके से लेंगे और चारों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। नेक्स्ट चार फंदों को लेंगे। एक, मैंने कहा ना आपको बहुत आसान डिज़ाइन है। और बैक लूप से एक लूप लिया, बैक से दो, तीन, चार, दोनों फंदों को हमने ऐसे गिरा दिया।
चार फंदों को बैक लूप से। अब चारों फंदों को हम सिंपल सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार। और इन दोनों लूप को एक साथ उठाएँगे और चारों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। ये देखिए, इसी तरीके से हमें थर्ड रो अपनी कंप्लीट करनी है। तो थर्ड रो हम कंप्लीट कर लेते हैं। फोर्थ रो देखेंगे। फोर्थ रो हमें उल्टा फंदे बुनते हुए कंप्लीट कर लेनी है। ये ही हमें वन टू फोर फंदे रिपीट करते जाने हैं। और आपने जैसा कि स्टार्टिंग में पैटर्न देखा, आपका कंप्लीट हो जाएगा। वन टू फोर हमें रिपीट करना है। वन टू फोर देखिए, बहुत सिंपल डिज़ाइन है। सिर्फ दो में आपको पैटर्न डालना है, सीधी सिलाइयों में रॉन्ग रो सारी आपकी उल्टा बुनेंगी। Purl all stitches. So friends, आपको हमारा पैटर्न कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें। और इसे किसी भी प्रोजेक्ट पर आप अप्लाई करें, चाहे वो कोई भी प्रोजेक्ट हो, और ब्लैंकेट पे भी ये डिज़ाइन बहुत खूबसूरत लगेगा। मैं आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ आपको, देखिए। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।